नमस्कार दोस्तों, जीवन में यदि खुश रहना है तो अधिक ध्यान उस चीज पर दें जो आपके पास है, उस पर नहीं जो दूसरों के पास है। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel KB Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 11 अप्रैल दिन मंगलवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरियां मिलने वाली है। तो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी कुंभ राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों आज मंगलवार है, बजरंगबली महाराज का दिन है। दोस्तों कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखना, वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें। आप बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 11 अप्रैल 2023 दिन मंगलवार। आज की तिथि है षष्ठी। आज का नक्षत्र है ज्येष्ठ नक्षत्र। पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। आज सूर्य उदय होगा सुबह छह बज के दो मिनट पे और सूर्यास्त होगा शाम छह बज के चौवालीस मिनट पे। दोस्तों आज का शुभ समय है सुबह आठ बज के तैंतीस मिनट से सुबह दस बज के अड़तालीस मिनट तक रहेगा। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय दोपहर तीन बज के चौंतीस मिनट से शाम पाँच बज के नौ मिनट तक। दोस्तों आज आपका लकी नंबर है आठ और लकी कलर है आसमानी। अब बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं सफल होने के लिए मनुष्य को करना चाहिए ये काम। जी हाँ दोस्तों, सफलता पाने के लिए सबसे पहले जो हमें करना है वह है जीतोड़ मेहनत। मेहनत कभी भी जाया नहीं जाती। दोस्तों अगर आपको कुछ अच्छा चाहिए तो बुरी चीजों को छोड़ना होगा।
बुरी चीजों का मतलब यह है कि आपकी वो आदतें जो आपकी सफलता के रास्ते में रोड़ा बन रही हैं, जो आपको आगे बढ़ने से रोक रही हैं। दोस्तों, आप अपने जीवन में कुछ भी हासिल तभी कर सकते हैं जब आप पूरी तरह से स्वस्थ हों। इसके लिए ज़रूरी है कि अपने खाने पीने, अपनी सेहत का पूरा ध्यान रखें। तो दोस्तों, आज का चाणक्य नीति ज्ञान आपको पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर कर देना। आप बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में, कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, हंसमुख रिश्तेदारों का साथ आपके तनाव को कम करेगा और आपको जरूरी आराम देगा। आप खुशनसीब हैं कि आपके ऐसे सगे संबंधी हैं। आज आपको किसी अज्ञात स्रोत से पैसा प्राप्त हो सकता है, जिससे आपकी कई आर्थिक परेशानियां दूर हो सकती हैं। आपको ऐसी गतिविधियों में संलग्न होने की आवश्यकता है जहां आपको अपने समान रुचियों के लोगों से मिलने का मौका मिले। आज आपकी कोई बुरी आदत आपके प्रेमी को भी बुरी लग सकती है और वो आपसे नाराज हो सकता है। इसीलिए इस राशि वाले जातकों को आज खाली वक्त में अपने प्रेमी के साथ वक्त बिताना चाहिए। ध्यान रहे, कोई पुराना मित्र आपकी और आपके जीवन साथी की साझा यादों को तरोताजा कर सकता है। यह दिन दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शॉपिंग पर जाने का दिन है। बस अपने खर्चों पर थोड़ी नजर रखें। साथ ही आपको बताएं, आप अपने लक्ष्य और अधिकार के बारे में अच्छे से जानते हैं और उसे पाने के लिए पूरी मेहनत कर रहे हैं। यह समय शांतिपूर्ण है और आज का दिन वाहन, इमारत या संपत्ति की खरीदारी के लिए अच्छा है। अपने कौशल को निखारें, इससे आपको उज्जवल भविष्य बनाने में मदद मिलेगी। अगर आप अपनी दोस्ती पर ध्यान देंगे तो आपकी दोस्ती फलेगी फूलेगी। आपके दोस्त और दुश्मन दोनों को आज आपकी मदद की आवश्यकता पड़ सकती है। इसलिए जितना हो सके अपने आसपास के लोगों को खुश रखें। नए कार्यों और प्रोजेक्ट में समय बिताएं। किसी खास यात्री की तलाश में तो आज का दिन आपके लिए शुभ रहेगा। दोस्तों, आज आप सब कुछ भूलकर अपने साथी की बाहों में खो जाना चाहते हैं।
यह समय किसी लॉन्ग ड्राइव या रोमांटिक कैंडल लाइट डिनर का है, जहां आप एक दूसरे को और भी अधिक जान पाएंगे। ध्यान रहे, पिता की समस्या या मां का स्वास्थ्य आपके लिए प्राथमिकता हो सकती है। आज आपके लिए खुशियों भरा दिन है, जहां आपके नए दोस्त बनेंगे और आपके प्रतिद्वंदी भी आपकी सहायता करेंगे। आपका स्वीटू और सब दोस्त आपकी मदद के लिए बिल्कुल तैयार हैं। नए रिश्तों को लेकर आप उत्साहित हैं। दोस्तों, आप अपने साथी को अपने प्रति भावनाओं को अच्छे से समझने दें और उसका पूरा सम्मान अवश्य करें। साथ ही आपको बताएं दोस्तों, अब आपका हर काम और पूरा ध्यान अपने कैरियर के लिए है। आप इस पर बिल्कुल अपना पूरा ध्यान और समय लगा रहे हैं। आपको थोड़ी सी राहत की जरूरत है और अच्छी बात तो यह है कि आप तब भी अपना लक्ष्य हासिल कर पाएंगे। अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइफ की, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा आइए जानते हैं। तो दोस्तों, अब समय आ गया है कि आप अपने पार्टनर के साथ बैठकर उन सारे मुद्दों को सुलझा लें जो कि अभी हाल फिलहाल दोनों को परेशान करते आ रहे हैं। ये बात आप दोनों की भावनाओं और एक दूसरे के प्रति समर्पण को लेकर हो सकती है। यह सामान्य से दिखने वाले एवं बड़े मुद्दों के बारे में भी हो सकती है, जिसे आप दोनों काफी दिनों से नजरअंदाज करते आ रहे हैं। सच बात यह है कि अब आप दोनों को मिलकर ही कोई बड़ा कदम उठाना होगा। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यापार और कैरियर की, तो दोस्तों आज बड़ी और छोटी सफलताएं आपके कार्य क्षेत्र में दस्तक दे सकती हैं। आपके द्वारा एक समय में प्रदान की गई सेवाओं के लिए आपको कुछ भुगतान प्राप्त हो सकता है या आपको एक अप्रत्याशित बोनस मिल सकता है। एक लंबे समय से जो पद उन्नति अटकी हुई थी वह आपको मिल सकती है या आपका पद ऊंचा हो सकता है और अलग से एक केबिन आपको मिल सकता है। वस्तुतः बेरोजगार युवक या वे लोग जो अपनी मौजूदा नौकरी से खुश नहीं हैं, उनके लिए भी आज शुभ संदेश प्राप्त हो सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। रोज की कुंभ राशि देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सिलेक्ट करें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्णा।